Hello everyone, welcome to the engineers Adda 24/7। Guys, हम बात कर रहे हैं RRB ALP के लिए रीजनिंग का ये लाजवाब सा सेशन आप लोगों के लिए मॉक टेस्ट की तरह रहने वाला है। और वैसे भी हम पहले दो सेशन ले चुके हैं मॉक टेस्ट के। आज हमारा जो ये सेशन रहने वाला है दोस्तों, वो रहने वाला है थर्ड नंबर, यानी कि डेली बेसिस पर अगर हम लोग प्रैक्टिस करेंगे और डेली बेसिस पर हम चीज़ों को समझने की कोशिश करेंगे तो निश्चित रूप से आप एक बहुत ही अच्छे मुकाम पर अपने आप को पाने वाले हैं। तो दोस्तों, जैसा कि बात हो रही है आपके एएलपी के मॉक टेस्ट के बारे में, आज मेरे साथ सामने एक पहला क्वेश्चन है जो आपके 101% एग्जाम में पूछा जाएगा। तो चलिए उसी क्वेश्चन से है वो शुरुआत करते हैं बिना किसी रुकावट के। ये कैलेंडर का क्वेश्चन है और कैलेंडर टॉपिक है वो आपके RRB ALP के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आइए इसके बारे में हम जानकारी लेते हैं। यहाँ पर क्या दे रखा है, 8 दिसंबर 2007 को शनिवार था, तो 8 दिसंबर 2006 को कौन सा डे होगा? यानी कि एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट इसके अंदर, बहुत कोई ज़्यादा है जो लंबा चौड़ा कॉन्सेप्ट नहीं लगाना है। मुकेश जी बहुत बहुत स्वागत आपका, welcome. देखो, जब डेट और मंथ क्या हो, इक्वल हो, डेट और मंथ है वो समान हो, तब आपको क्या करना है, दोनों को उड़ा देना है। अब आपको देखना है कि 2007 से 2006 पीछे की तरफ जा रहे हैं, तो जब सिंपल ईयर होता है, जब सिंपल ईयर होता है तब हम प्लस माइनस एक करते हैं। प्लस तो कब करते हैं, जब हम आगे जा रहे हैं, और माइनस कब करते हैं हम लोग, जब पीछे जा रहे हैं, सिंपल ईयर होता है तो। और अगर लीप ईयर होता है तब हम प्लस माइनस दो करते हैं। प्लस कब करते हैं, जब हम आगे जा रहे हैं, माइनस कब करते हैं, हम पीछे जा रहे हैं। क्या 2007 और 2006 में से कोई एक लीप ईयर है कि नहीं सर, दोनों ही नहीं है, तब हम शनिवार में से क्या करेंगे, एक माइनस करेंगे। आपका करेक्ट आंसर क्या आएगा, फ्राइडे आ जाएगा। करेक्ट आंसर आपका क्या आ जाएगा, फ्राइडे। फ्राइडे है वो आपका गुड आंसर हो जाएगा। ये बात सभी के समझ में आई क्या, बताओ जनाब। अगर इसी जगह ऐसे होता, ये आठ दिसंबर, आठ दिसंबर 2008 होता और उसको आपको शनिवार दिया हुआ होता और आपसे पूछ लिया जाता 8 दिसंबर 2007 का वार पूछ लिया जाता, तो अब हम यहाँ पर रिवर्स तो जा ही रहे थे, यानी कि करना माइनस ही है हमें यहाँ पर, लेकिन ये 2008 से 2007 में जाएंगे तो लीप ईयर आएगा 2008, यानी 29 फरवरी आएगी 2008 वाली। तो 29 फरवरी जैसे ही आएगी तो हमें माइनस टू करना पड़ेगा। तो यहाँ पर भी आपका क्या आंसर आएगा, गुरुवार है वो आपका यहाँ पर आंसर रहने वाला है। तो ये दोनों कंडीशन मैंने आपको बता दी, एक तो ये वाली कंडीशन, और तब संडे नहीं होता, तब संडे नहीं होता बेटा, रिवर्स जा रहे हैं ना, रिवर्स जा रहे हैं। अगर यहाँ पर पूछ लेते हैं 8 दिसंबर 2009 को कौन सा वार होगा, तो अब देखो फरवरी है वो 2009 की आएगी, तब यहाँ पर हम शनिवार में एक प्लस करते, तब ऊपर की तरफ चलते ना, तब हम यहाँ पर रविवार करते। यानी कि सुनो मेरी बात, जिस तारीख से जिस तारीख पर आप जा रहे हो उसके बीच में अगर आपके 28 फरवरी आए, फरवरी के फरवरी का महीना 28 का आए, तब आपको क्या करना है, प्लस माइनस एक करना है। अगर आप जिस तारीख से जिस तारीख पे जा रहे हो तो उसके बीच में आपके फरवरी का महीना 29 का आए, तब आपको क्या करना है, दो करना है, प्लस माइनस। तो मेरे हिसाब से ये बात सभी के क्लियर हो चुकी होगी। मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ लेकर के चलता हूँ। अभी फिलहाल इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो फ्राइडे रहने वाला है। वेरी गुड मॉर्निंग। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। ये देखो जी, आपके एक सीरीज का बहुत ही इंटरेस्टिंग सा सीरीज टाइप का क्वेश्चन है। ये बोल रहा है select the series in which letter not according to the general rule. General rule के अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको दिखाई नहीं दे रहे हैं, वो आपको सिलेक्ट करना है। कुछ भी नहीं, ये जो लेटर लिखे हुए हैं उनके जो पोजीशन नंबर है उनको आपको यहाँ पर देखना है। तो एक बार मैं क्या करता हूँ, इसे थोड़ा सा जूम करता हूँ, जिससे कि अक्षर हमारे क्या होंगे, बड़े होंगे। बड़े होंगे तो हम अच्छे से आपको विजिबल भी होंगे और हम अच्छे मार्क है वो इसके ऊपर लगा सकते हैं। देखिए जनाब, यहाँ पर एक बार देखिएगा, सी है वो तीन पे आ रहा है, ई पाँच पे आ रहा है, जी सात पे और के ये आई नौ पे, के ग्यारह पे और एम तेरह पर। रूल क्या लग रहा है यहाँ पर, रूल क्या लग रहा है, दो दो का है जो यहाँ पर इंक्रीमेंट हो रहा है, दो दो है जो बढ़ रहे हैं। पी सोलह पर आता है, आर अट्ठारह पर, टी बीस पे, वी बाईस पे, एक्स चौबीस पे, जेड छब्बीस पर। यहाँ पर भी क्या हो रहा है, दो दो बढ़ रहे हैं। एम तेरह पर आता है, ओ पंद्रह पर, आर अट्ठारह पर, टी बीस पे, वी बाईस पे और एक्स चौबीस पे। तो यहाँ पर है जो देखो कितने बढ़ रहे हैं, तीन बढ़ रहे हैं। तो यही गड़बड़ कर रहा है, यही गड़बड़ कर रहा है। बी ऑप्शन बिल्कुल सही दिया आपने। जेड आपका मान लो छब्बीस पे, बी अट्ठाईस पे आता है तो दो बढ़ रहे हैं यहाँ पर, और बी दो पे, डी चार पे, एफ छः पे, आठ पे, दस पे, तो यहाँ पर भी क्या हो रहे हैं, दो दो बढ़ रहे हैं। It means है वो आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, बी ऑप्शन होगा, क्योंकि इसमें ये रूल है वो फॉलो नहीं हो रहा है। बिल्कुल जी, great answer B option, good. Next one है आपके पास में एक छोटा सा, मतलब कह सकते हैं कि सिटिंग अरेंजमेंट जैसा ही कॉन्सेप्ट है, लेकिन छोटा क्वेश्चन है। छोटा भले ही हो लेकिन है जो एग्जाम में ये अपनी प्रेजेंस है वो दिखाता है ये क्वेश्चन। तो चलिए बेटा इसके बारे में बताइए कौन है जो राइट आंसर तक पहुंचने की कोशिश यहाँ पर करेंगे जी। देखो पांच छात्र है आपके पास में, five student are standing one behind the other in, है ना, प्ले ग्राउंड के अंदर ये इंस्ट्रक्शन जो इंस्ट्रक्टर है आपके उसकी तरफ मुंह करके खड़े हैं, एक के पीछे एक। मालिनी अंजना के पीछे है लेकिन गायत्री के आगे हैं, और मीना सेना के आगे है लेकिन गायत्री के पीछे है। तो मीना की स्थिति क्या होगी, कौन बताएगा, कौन बताएगा गाइस, फटाफट देखिए सबसे पहले किसका आंसर आएगा। मैं भी कर रहा हूं इसे। मालिनी अंजना के पीछे है, मालिनी है वो किसके पीछे है, अंजना के पीछे है, तो ये अंजना हो गई जी यहां पर।
ठीक है, और लेकिन गायत्री के आगे है, लेकिन गायत्री के क्या है, आगे है। मालिनी है वो गायत्री के आगे है, और मीना सेना के आगे है लेकिन गायत्री के पीछे है। मीना है वो सेना के आगे है लेकिन गायत्री के क्या है, पीछे है। तो ये आपका क्रम होगा। अब एक नंबर पर ये है, दूसरे पे ये है, तीसरे पे ये, चौथे पे ये और पांचवें पे ये है। अब मुझे बताओ मीना की स्थिति क्या रहने वाली है, मीना की स्थिति क्या रहने वाली है, अंतिम से दूसरी या पहली या दूसरी और या बिल्कुल अंतिम। तो मीना की स्थिति है वो अंतिम से क्या है, लास्ट से क्या है, दूसरी स्थिति है। अंतिम से क्या है, दूसरी स्थिति है। तो करेक्ट आंसर क्या लगाएंगे हम लोग यहां पर, ए ऑप्शन लगाएंगे। बोलो गाइस ये बात सबकी क्लियर है, यस और नो? यस और नो बताइए बेटा। देखो फिर से कह रहा हूं मैं, अभी तो तीसरा क्वेश्चन ही चल रहा है, दूसरी नहीं है, दूसरी मालिनी है। मीना की स्थिति पूछी, अंतिम से दूसरी है। फिर से कह रहा हूं कि ये जो एक एक क्वेश्चन है ना, ये एग्जाम में आपके आने वाले हैं भाई, इनके कॉन्सेप्ट 101% आपके पूछे जाएंगे एग्जाम में, तो आप है जो उसी हिसाब से अपने आप को प्रिपेयर करते चलो। देखो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन, वहां एग्जाम में जब आएगा तब हमें थोड़ा सा अटपटा लगेगा ये, लेकिन हम इसकी प्रैक्टिस अभी कर लेंगे तो कोई चिंता करने वाली बात नहीं रहेगी, है ना। यहां पर क्या बोला हुआ है, select the option that related to the fifth number in same way. First number is related to second number and third number is related to fourth number. तो यहां पर पूछा गया है कि जैसे पहले का जो रिलेशन है वो सेकंड से है और आपके थर्ड का फोर्थ से है, तो फिफ्थ का है वो किससे रहने वाला है। अगर आप यहां पर नंबर देखो, नंबर देखो तो आप देखोगे कि ये नाइन के अप्रोक्सीमेट क्यूब के इक्वल है। यहां पर नाइन के क्यूब के इक्वल है। नाइन का क्यूब कितना होता है, सेवन टू नाइन होता है। अब सेवन टू नाइन हो रहा है यहाँ पर और ये सेवन वन वन आ रहा है, तो क्या कर सकते हैं हम लोग, नौ का दुगुना माइनस करते हैं इनमें से, यानी एटीन माइनस करते हैं तो मुझे क्या मिलेगा, सेवन वन वन मिल रहा है। It means यहाँ पर भी ऐसा ही हुआ है क्या, आठ का क्यूब किया तो कितना आया आपके पास में पाँच सौ बारह, और उसमें से आठ का दुगुना माइनस किया यानी कि सोलह माइनस किया तो बारह में से छः गए, छः बच गए, और इधर कितने बच गए, दस में से एक गया नौ, चार सौ छियानवे बच गया। अब मैंने मेथड आपको बता दिया है, अब तो आंसर दो यार, अब तो आंसर दो। और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं फिर से कह रहा हूं, ये जो क्लास आपके चल रही है इसमें एक भी क्वेश्चन है वो ऐसा नहीं होगा जो आपके एग्जाम को रिलेट नहीं करेगा। ये मौका है आपके पास में, ये हंड्रेड एंड परसेंट मौका है और आप गुमराह मत होइए, बढ़िया तरीके से ध्यान दीजिए और बढ़िया तरीके से आंसर दीजिए। छः का क्यूब है वो आप दो सौ सोलह और माइनस क्या करना है, छः का दुगुना, तो माइनस किया बारह, ये यहाँ पर कितना बच गया, छः में से दो गया तो कितना बच गया चार, और इधर जीरो, दो सौ चार।
दो सौ चार लगा दूं क्या? बी ऑप्शन बिल्कुल सही बताया उमाशंकर जी ने, दो सौ चार है वो बिल्कुल ग्रेट आंसर है, गुड आंसर। नेक्स्ट वन, ये देखो एनालॉजी का क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल सा है। ये कौन बताएगा? देखिए गाइस, ये बोल रहा है अपना का संबंध, पराया का संबंध अपना से है, अपने से, तो धोखेबाज का संबंध है वो किससे होगा? जल्दी बताओ। देखिए ये तो बताओ भाई, B option Rishabh Patel, Lakshmideep, very good answer. चलिए देखें, आप सोच लो कि आप एग्जाम दे रहे हैं, आप एग्जाम दे रहे हैं ऐसा सोच लो, और एग्जाम दे रहे हैं तो आपको हर एक क्वेश्चन आना चाहिए। बेशक आप टाइम अभी थोड़ा ज़्यादा ले रहे हैं, लेकिन एग्जाम में है जो टाइम का भी बहुत बड़ा अच्छा फंडा है, तो उस टाइम को भी मैनेज आपको करके लेके चलना पड़ेगा। ऐसे नहीं है कि बिना टाइम ही उतर गए। तो बिल्कुल सही बताया आपने, जैसे पराये का संबंध अपने से है तो ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट है। तो धोखेबाज का संबंध है वो सच्चे से है, झूठा तो धोखेबाज है ही, कठोर नहीं होगा, चतुर है वो अलग टर्म है आपके। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? सी। ऋषभ पटेल ने बिल्कुल सही आंसर बताया है। सिक्स्थ नंबर पर चलते हैं। देखो अल्फाबेट ऑर्डर में आपसे एग्जामिनर क्वेश्चन पूछता है, नो डाउट अल्फाबेट ऑर्डर में एग्जामिनर क्वेश्चन पूछता है आपसे, लेकिन ये पूछने का तरीका अलग है। इस तरीके को समझ लेना। वहाँ एग्जाम में जब ये क्वेश्चन आते हैं तब हम सोच में पड़ जाते हैं कि करना क्या है, या टाइम वेस्ट होता है हमारा। तो पहले ही हम है जो प्रैक्टिस करके चले तो टाइम किसी भी टाइप का वेस्ट नहीं होगा। ये बोला है यदि आपको यहाँ पर पांच लेटर वर्ड दिए गए हैं, पहले पांच है ना, फर्स्ट फाइव वर्ड, इनके आपको वर्णमाला के अनुसार व्यवस्थित करना है। तो कौन सा बीच में आएगा पांचों में से, पांचों में से बीच में कौन सा आएगा? ये ये पांच। तो सबसे पहले तो आपको बताना है कि सबसे पहले नंबर पे कौन आएगा। अगर मैं बात करूं तो इधर एम ई है, इधर M O M E M E और एम ए है। तो सबसे पहले नंबर पर तो कौन आएगा? मेनी आएगा। सबसे पहले नंबर पर तो मेनी आएगा। दूसरे नंबर पर बात करते हैं तो यहाँ एम ई है, M double E, M double E और एम ई है। तो एम ई मतलब इसमें लेटर का कॉन्सेप्ट भी चलता है। तो दूसरे नंबर पर क्या आएगा? एम ई आएगा। फिर तीसरे नंबर पर देखते हैं तो एम ई टी एस है और M E T M double E T और ये टी है। देखो यहाँ ए है और यहाँ एस है, तो यहाँ तीसरे नंबर पे कौन आएगा? मीताज आएगा। मीताज है वो तीसरे नंबर पर आएगा। और चौथे नंबर पे कौन आएगा? मीट्स आएगा। और पांचवें नंबर पर कौन आएगा? मदर आएगा। पांचवें नंबर पर कौन आएगा? मदर। तो बताओ बीच में कौन सा आ रहा है? बीच में मीताज आ रहा है। बीच में कौन सा आ रहा है? मीताज। ऋषभ पटेल ने बिल्कुल करेक्ट आंसर बताया है। बीच में आपके कौन सा आएगा? मीताज। Great answer, good answer, good answer. Guys please एक बार लाइक कर दो यार जिन्होंने लाइक नहीं किया है। चलिए सेवन नंबर, <clears throat> देखो इस टाइप का कॉन्सेप्ट है वो एग्जाम में अब पूछा जाने लगा है। आप ध्यान से पढ़िएगा क्वेश्चन को और ध्यान से आंसर देने की कोशिश कीजिएगा। पंकज है वो फोर डिफरेंट रूट जानता है चांदनी चौक से कश्मीरी गेट जाने के लिए।
ठीक है। और कश्मीरी गेट से दिलशाद गार्डन के लिए वो तीन डिफरेंट रूट्स जानता है। From Dilshad Garden to China Market he knows two different route. How many routes does he know from Chandni Chowk to China Market? तो बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, इसको मैं प्रैक्टिकली भी आपको करके बताने वाला हूं। ये बोल रहा है चांदनी चौक से कश्मीरी गेट के लिए, ये आपका हो गया चांदनी चौक, ये हो गया आपका चांदनी चौक। चांदनी चौक से कश्मीरी गेट के लिए ये कितने रास्ते जानता है? चार रास्ते जानता है। ये आपका कश्मीरी गेट हो गया, ये आपका कौन सा हो गया? कश्मीरी गेट, ठीक है। कश्मीरी गेट से दिलशाद गार्डन के लिए ये तीन तीन रास्ते जानता है, दिलशाद गार्डन के लिए तीन रास्ते जानता है। और दिलशाद गार्डन से चाइना चांदनी चौक, चांदनी चौक तक जाने के लिए कितने, चांदनी चौक तक जाने के लिए दो रास्ते जानता है। तो बताओ वह कितने रास्ते जानता है। देखो सबसे पहली चीज, एक तो आप इसको इस टाइप से भी कर सकते हो कि चार, पहले चार रास्ते जान रहा है, फिर तीन रास्ते जान रहा है, फिर दो रास्ते जान रहा है। तो चार तिया बारह और दो, बारह दूनी कितने हो गए? चौबीस रास्ते जानेगा। कितने रास्ते जानेगा? चौबीस। लेकिन अब ये प्रैक्टिकली भी मैं आपको बताता हूं कि कैसे होगा। देखो ये एक रास्ता है तो मैं इससे एक से छह बनेंगे, ये हो गया एक, ये हो गया एक, ये हो गया आपके दूसरा, ये हो गया आपके तीसरा, ये हो गया आपके चौथा, ये हो गया आपके पांचवा और ये हो गया आपके छठवां। तो एक से छह रास्ते हैं, तो इससे छह होंगे, इससे छह होंगे, इससे ही छह होंगे। तो छह गुणा चार कितने हो जाएंगे? छह गुणा चार कितने हो जाएंगे? चौबीस हो जाएंगे। मैंने एक एक रास्ता आपको बताया है कि कैसे कैसे है जो, देखो वापस से भी बता देता हूं, ये जो आपके छह रास्ते बन रहे हैं वो कौन से बन रहे हैं। एक तो ये हो गया, ये पहला, अब इसे इसे लेकर के ये दूसरा ले लो, ये दूसरा रास्ता हो गया। फिर आप इसको, ये तीसरा, फिर इसको और इसको ले लो, ये चौथा, फिर इसको लो इन दोनों के साथ, ये पांचवा और ये छठवां। छह रास्ते एक से बन रहे हैं, छह रास्ते एक से बन रहे हैं यहाँ पर। नेक्स्ट वन पे मैं लेकर के चलता हूं। ये देखो ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन और कोडेड वाला क्वेश्चन है, और कोडेड वाला क्वेश्चन 101% आपके एग्जाम में पूछा जाता है। P at the rate Q mean है P is father of Q, और P star Q mean है P is mother of Q, और P and Q का मीनिंग है P is brother of Q, और P परसेंट Q का मीनिंग है P is the sister of Q. In the expression W at the rate V and T percent Q में how how W related to Q, ऐसे पूछा गया है। कौन बताएगा सबसे पहले इसका करेक्ट आंसर? कौन सा साथी है जो करेक्ट आंसर इसका दे सकता है? बताओ गाइस फटाफट देखें। सबसे पहले कुछ भी नहीं करना, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। ये आपके पास में यहाँ पर इक्वेशन दे रखी है, इसके अकॉर्डिंग आपको डायग्राम बनाना है, प्लस माइनस का आपको ध्यान रखते हुए बनाना है। सबसे पहले मुझे बताओ W और V के बीच में कैसा निशान लगा हुआ है। W और V के बीच में एट द रेट का निशान लगा हुआ है। एट द रेट का मतलब क्या है, P है वो Q का पिता है, है ना, P Q का पिता है। P is the father of Q, P Q का पिता है, P Q का पिता है, P is the father of Q। तो W किसका पिता होगा, W किसका पिता होगा, W V का पिता होगा, यानी पहले वाला दूसरे वाले का पिता है यहाँ पर। नेक्स्ट वन है V and T, तो एंड का मीनिंग क्या है, P is brother of Q है, तो V किसका ब्रदर होगा। एंड का मतलब क्या है, भाई, पहले वाला दूसरे वाले का भाई है, तो V किसका भाई हो गया, T का भाई हो गया। T और परसेंट Q, तो परसेंट का मीनिंग क्या है, P Q की बहन है, तो T किसकी बहन होगी, Q की बहन होगी। यहां पर Q का जेंडर क्लियर नहीं है, लेकिन पूछा क्या है, W, W Q के क्या लग रहा है, W, W है वो इन तीनों के क्या लग रहा है, फादर, फादर मतलब पिता, मतलब डी ऑप्शन है वो हम यहां पर करेक्ट आंसर लगा देंगे। <clears throat> बोलिए गाइस, देखो इजी है, इजी है क्वेश्चन, आपको टाइम कम लगाना है, बस थोड़ी सी प्रैक्टिस की आपको रिक्वायरमेंट है, और ये प्रैक्टिस है जो बढ़िया तरीके से आपके चल रही है यहाँ पर। चलो जी, ये कौन बताएगा, देखें, लक्ष्मीदीप ने बिल्कुल करेक्ट आंसर बताया है। Umashankar very good answer, very great answer, good answer. चलो इसके बारे में बताओ, मैं मौका देता हूं आपको, मौका है आज, चौका लगा दो देखें फटाफट, आज मौका है, चौका लगाओ देखें क्विकली। सबसे पहले किसका आंसर आएगा, जल्दी जल्दी गाइस, फटाफट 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 क्विकली आंसर किसका आएगा भाई, <clears throat> जल्दी आंसर आने दो बिना किसी रुकावट के, फटाफट। समझ नहीं आया पहले इसको कर लेते हैं, फिर उसको वापस समझा देंगे, या तो राजकुमार, या पहले समझोगे बताओ। क्या है कि कई बार क्या है कि एक ही क्वेश्चन के पीछे पड़ते हैं ना तो समझ में नहीं आता है, लेकिन बीच में एक कर लेते हैं वापस समझते हैं ना तो बढ़िया तरीके से समझ में आ जाता है। और वो तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन था, अगर वो समझ में नहीं आ रहा है इसका मतलब आपको एक लंबी प्रैक्टिस की आवश्यकता है, एक अच्छी तैयारी की आपको आवश्यकता है। यहाँ पर पूछा गया है ए और बी की जगह कौन से नंबर आएंगे। आप क्या करो, ये जो गिवन नंबर है है ना, उसमें क्या करो आप अपोजिट विपरीत का पता लगाओ, अपोजिट नंबर का पता लगाओ। दोनों दो है यहाँ पर आपके सामने, एक और एक को कॉमन लिया और घड़ी की दिशा में चले तो कौन आए, तीन और दो, तीन और दो, और यहाँ पर कौन आए, छः और चार, तो बच कौन गया, पाँच। तो मुझे बताओ यहाँ पर पाँच है तो एक इस जगह आएगा, क्योंकि पाँच के अपोजिट कौन होगा, पाँच के अपोजिट कौन होगा, एक होगा। तो एक तो ए और बी की जगह नहीं आएगा, एक तो एक और बी की जगह नहीं आएगा, ये तो समझ लो राजकुमार, आपको क्या करना है, विपरीत फलक निकालना है। तो एक के पीछे पांच, तीन के पीछे छह, दो के पीछे चार, दो के पीछे कितने आ रहे हैं, चार। तो अब यहां ए और बी की जगह ऑप्शन देखो, इसमें ए है, इसमें एक है, इसमें एक है, तो एक वाला तो आ सकता है क्या, नहीं आ सकता है। कौन कौन आ सकता है ए और बी की जगह? ए और बी की जगह तीन और छह भी नहीं आ सकता। अगर तीन और छह बोले तो भी नहीं आ सकता। क्यों? क्योंकि भाई तीन और छह एक दूसरे के विपरीत है। अगर आपसे पूछे दो और चार, तो दो और चार भी नहीं आ सकता। क्यों? क्योंकि ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट है। तो कौन कौन आ सकता है? एक तो दो और तीन आ सकता है, और एक कौन आ सकता है, ए ऑप्शन में ये दे दे, बी ऑप्शन में ये दे दे, छः और चार भी आ सकता है, छः और चार भी आ सकता है। तो इसका करेक्ट आंसर तो डी होगा। अगर ऐसे ऑप्शन दे दे, ए में दो और तीन दे दे, बी में छः और चार दे दे, सी में दे दे ए एंड बी, तब आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, सी ऑप्शन होगा। तो ये बात सभी के समझ में आई होगी, बोलो जी यस और नो। एक साथी कह रहे हैं कि ये मेरे समझ में नहीं आया, तो देखो बेटा क्या करना है, बहुत ही सिंपल सा मामला है, इधर ध्यान दो, इधर ध्यान दो एक बार। <clears throat> ये ये एट द रेट का मतलब क्या होता है कि पहले वाला दूसरे वाले का पिता है, पहले वाला दूसरे वाले का पिता है, ये है वो वी का पिता है, पहले वाला दूसरे वाले का पिता है, तो पिता कौन हो गया, डब्लू, डब्लू पिता हो गया किसका, वी का। एंड का मतलब क्या होता है, एंड का मतलब है यहां पर पी एंड क्यू का अर्थ है पी क्यू का भाई है, तो पहले वाला दूसरे वाले का भाई है, तो वी का भाई कौन हो जाएगा, वी किसका भाई हो जाएगा, टी का भाई हो जाएगा, है ना। और यहां पर परसेंट का मतलब क्या है कि वह पहले वाली दूसरे वाले की बहन है, तो टी किसकी बहन है, क्यू की बहन है, तो ये तीनों तो हो गए भाई बहन, तो और ये डब्ल्यू इनका क्या हो गया, पिता हो गया। बहुत ही सिंपल सा था, यही अगर समझ में नहीं आया है तो इसमें इस टाइप में बहुत खतरनाक से क्वेश्चन भी आते हैं, है ना, तो फिर वो उसमें समस्या होगी। तो इसका मतलब है कि आपको प्रैक्टिस की आवश्यकता है, बेसिक को समझने की आवश्यकता है, है ना। देखो यहां पर आओ एक बार, बहुत ही मजेदार सा क्वेश्चन, बहुत ही इंटरेस्टिंग सा। कोई व्यक्ति है वो अपने सामने 10 मीटर चलता है और उसके बाद उसके बाद 10 मीटर दाएं चलता है, प्रत्येक बार अपने बाएं मुड़ करके 5 मीटर, 15 मीटर और 15 मीटर चलता है, है ना। तो जितनी बार बाएं मुड़ रहा है, और वो भी किससे, क्रम से, है ना, रेस्पेक्टिवली, जिस ऑर्डर में वो चल रहा था उसी ऑर्डर में पहले 5 फिर 15, और वो भी आपके बाएं तरफ, और फिर 15 मीटर चलता है। अब अपने वो स्टार्टिंग पॉइंट से कितना दूर है ये आपको यहां पर पता लगाना है। तो देखिए जनाब, कोई भी पर्सन है वह सामने 10 मीटर चलता है, तो ये सामने 10 मीटर में लेके गया, यहां तक की बात हमारे पूरी क्लियर हो गई, ठीक है। फिर उसके बाद 10 मीटर दाएं चलता है, तो यहां से राइट साइड मोड़ा आपने और ये 10 मीटर चला राइट साइड, ठीक है। अब अब वह बाएं मुड़ता है यहां से, और हर बार बाएं मुड़ता है, लेकिन पहले वो 5 मीटर चलता है, यानी कि लेफ्ट मुड़ा और कितना चला, 5 मीटर।
ठीक है। फिर वो लेफ्ट मुड़ा और कितना चला, 15, तो लेफ्ट मुड़ा और 15 चला, तो यहां से यहां तक की 10 है, तो आगे ये कितनी हो जाएगी, 5 हो जाएगी, और ये 10, टोटल कितना चल गया, 15। फिर वह लेफ्ट मुड़ा और कितना चला, 15, तो यहां से लेफ्ट मुड़ा और कितना चला, 15। अब ये 15 कैसे होगी, ये 10 है और ये 5, तो यहां से यहां तक की पूरी जो आपके लाइन है वो कितनी हो जाएगी, 15। तो अब अपने अपना स्टार्टिंग पॉइंट ये है और स्टार्टिंग पॉइंट से ये इस तरफ है, और डिस्टेंस कितनी होगी आपके 5, डिस्टेंस कितनी होगी, 5 मीटर। तो करेक्ट आंसर क्या आएगा आपका, ए ऑप्शन। ऋषभ पटेल साहब ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है, very good guys, good good and great answer. Next one पे मैं लेकर के चलता हूं। ये देखो, ये तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, इसका आंसर दो देखें। सबसे पहले किसका उत्तर आएगा, यदि आपके लीड को स्टिक कहा जाए, स्टिक को निब और निब को आपके निडल कहा जाए, निडल को आपके रोप कहा जाए और रोप को थ्रेड कहा जाता है, तो लिखने के लिए कलम में क्या फिट किया जाएगा? तो लिखने के लिए आपके किसका उपयोग किया जाएगा, बताओ जी, जल्दी बताओ, लिखने के लिए किसका उपयोग किया जाएगा, फटाफट आंसर दो बेटा। ए आंसर दिया था प्रीवियस क्वेश्चन का, इसका बताओ। ऋषभ पटेल साहब ने निडल लिया है। लिखने के लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं? लिखने के लिए निब का यूज करते हैं हम लोग। लिखने के लिए किसका उपयोग करते हैं हम? निब का। और निब जो है उसको क्या लिखा जा रहा है? निब को क्या लिखा जा रहा है? निडल। तो करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा आपका? C option. करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा आपका? C option. सी ऑप्शन है वो आपका गुड आंसर होगा। बी, बी तो भाई <laughs> स्टिक को निब कहा जा रहा है, तो बी तो तब आएगा आपके। देखो भाई, आपके लीड को स्टिक कहा जा रहा है, स्टिक को निब कहा जा रहा है और निब को निडल कहा जा रहा है। तो लिखने के लिए आप किसका यूज लेते हैं? निब का यूज लेते हैं। तो निब को क्या कहा जा रहा है? निडल कहा जा रहा है। तो निडल इसका करेक्ट आंसर होगा ना, क्यों गलत बता रहे हो भाई, हैं? चलिए नेक्स्ट पे चलिए। ये बताइए, ये बड़ा ही मजेदार सा क्वेश्चन है आपके। पांच बजकर बीस मिनट पर मिनट वाली और सुई वाली, सॉरी पाँच बजकर बीस बजे मिनट वाली सुई और घंटे वाली सुई के बीच कोण क्या होगा? तो एंगल पूछा है पाँच बीस के ऊपर, मिनट वाली और घंटे वाली सुई के बीच एंगल है वो कितना होने वाला है? फटाफट आंसर दो देखें क्विकली, जल्दी जल्दी। सबसे पहले किसका आंसर आएगा, जल्दी जल्दी बताओ बेटा, क्विकली आंसर दो। पांच बजकर के बीस मिनट पर। देखो इसके लिए एक फॉर्मूला भी है। फॉर्मूला क्या है? एंगल बराबर angle equal to angle equal to eleven by two into minute minus hour into thirty.
है ना। तो यहाँ पर क्या कर दो आप, मिनट की जगह क्या रख दो, मिनट की जगह क्या रख दो, ट्वेंटी रख दो, ट्वेंटी रख दो, और आवर की जगह क्या रख दो आप, पाँच रख दो और इंटू थर्टी कर दो। यहाँ से दो से डिवाइड किया तो दस, ये कितना हो गया एक सौ दस, ये कितना हो गया वन फिफ्टी, रिमेनिंग कितना बचा minus forty degree, plus minus से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, फोर्टी डिग्री है वो आपका करेक्ट आंसर आ जाएगा, फोर्टी डिग्री, यस फोर्टी डिग्री है वो आपका गुड आंसर आ जाएगा। बिल्कुल ऋषभ पटेल साहब ने डी आंसर बिल्कुल सही बताया है, very good answer, very good. Next one पे चलते हैं। ये देखो यहां पर क्या बोला गया है, what number, number के बारे में पूछा है। सिंपली बात है, पासे के अंदर नंबर के बारे में पूछा जाता है तो इसका मतलब है आपको टेबल बनानी ही बनानी पड़ेगी, है ना। तो तीन स्थितियां दे रखी है यहाँ पर, और ये बोल रहा है निचली सतह पर कौन सी नंबर आएगी, यानी कि चार चार और चार के नीचे कौन आएगा, चार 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 के नीचे, चार के अपोजिट कौन होगा, ये आपको बताना है। आपको दो पासे लेने हैं, दो कोई भी पासे लीजिए आप और अपोजिट नंबर का पता लगाइए। इन दोनों के अंदर अगर आप चार को कॉमन लेंगे तो दो भी आ रहा है, it mean चार तो कॉमन इन दोनों में तो नहीं आएगा। अगर मैं चार इसके और इसके बारे में बात करूं तो इसमें तीन आ रहा है, इसका मतलब ये भी नहीं होगा। अगर मैं इसके सेकंड और थर्ड के बारे में बात करूं तो इधर चार और इधर चार आ रहा है। अब आप इसको डायरेक्ट भी कर सकते हैं, आपको चार के पीछे ही चाहिए और चार ही कॉमन आ रहा है, चार ही कॉमन आ रहा है, चार के पीछे ही चाहिए, तो आप डायरेक्ट कर सकते हैं। चार के पीछे वो नंबर होगा जो आपको दिखाई नहीं दे रहा है, और कौन सा नंबर दिखाई नहीं दे रहा है, पाँच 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 दिखाई नहीं दे रहा है, है ना। अगर आप चाहो तो आप टेबल भी ड्रॉ कर सकते हैं, दो और एक घड़ी की दिशा में चले तो दो और एक घड़ी की दिशा में चले तो छः और तीन, और यहाँ पर चार के अपोजिट कौन आ जाएगा, पाँच, तो पाँच और पाँच पाँच पाँच, क्यों? क्योंकि हर जगह चार चार के बारे में पूछा है। तो आपका करेक्ट आंसर क्या आएगा, five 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 correct answer होगा। नेक्स्ट वन, ये बताओ देखें, ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन, सबसे पहले किसका राइट आंसर आएगा, बड़ा ही मजेदार सा है, बताओ जी जनाब, सबसे पहले कौन है जो सही आंसर पर पहुंचेगा। मैं वेट करता हूं आपका, बहुत ही मजेदार सा एनालॉजी का काफी अच्छा क्वेश्चन, बताइए बताइए जनाब, जल्दी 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 क्विकली, फटाफट। फटाफट देखें, आने दीजिए भाई।
ओके ओके गुड, बिल्कुल सही आंसर दिया है। ये पाँच और प्लस एक करो और उसका क्या करो आप स्क्वायर करो, तो पाँच प्लस एक और उसका क्या करो छः, छः का स्क्वायर करो छत्तीस आ रहा है, तो छः प्लस एक करो कितना आ रहा है सात, सात का स्क्वायर करोगे तो कितना आएगा forty nine. Forty nine is the right answer, very good answer. Yes, M S साहब ने बिल्कुल करेक्ट आंसर बताया। ये बताइए, आपको यहाँ पर मिरर इमेज के लिए पूछा गया है, मिरर इमेज का क्वेश्चन है। बताइए गाइस सबसे पहले किसका उत्तर आएगा करेक्ट आंसर। मिरर इमेज के लिए पूछा गया है, यहाँ पर ये फिगर दिया गया है और यहाँ पर एम एन की जगह मिरर लगा हुआ है। ए आंसर सही होगा या बी होगा या सी होगा या डी होगा। पहली चीज़ की ये ए तो बिल्कुल ऐसा का ऐसा ही है, इससे मिलता जुलता, तो ए को तो मैं हटा देता हूँ। डी के अंदर लाइन ही नहीं है तो डी तो सबसे पहले हट गया। अब इन दोनों में डॉट नहीं है, इन दोनों में डॉट नहीं है तो बी को हटा दूं, तो करेक्ट आंसर आपका क्या बचेगा, सी ऑप्शन। करेक्ट आंसर क्या बचेगा, सी ऑप्शन। बिल्कुल सही आंसर लगाया आपने, वेरी गुड ग्रेट। ये बताओ देखें, ये बताओ, ये बताओ, ये बताओ देखें फटाफट, सबसे पहले किसका आंसर आएगा। How many small cube are there with no face, no faces coloured. किसी घन के विपरीत सतह को क्रमशः लाल, काले और हरे रंग से रंगा गया है, तो उसके पश्चात चौंसठ बराबर घनों में काटा जाता है। देखो ऐसे क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने का सबसे द बेस्ट तरीका सुनना एक बार। यहां पर मुझे बताओ कुल छोटे घनों की संख्या कितनी है। यहां पर मुझे बताओ कुल छोटे घनों की संख्या, कुल छोटे घनों की संख्या कितनी है, कुल छोटे क्यूब्स कितने हैं, 64। तो आप इन 64 से n का मान लाना आपको, फिर एक फॉर्मूला है तो उस फॉर्मूले के तहत हम लोग करने वाले हैं। तो यहाँ पर 64 क्यूब है ना, तो आपको क्या करना है, n का मान लाना है। n का मान है वो छोटे घनों के क्यूब रूट से आएगा, क्यूब रूट से छोटे घनों के। आप बताओ छोटे घनों की संख्या कितनी है, छोटे घनों की संख्या का क्यूब रूट, चौसठ का क्यूब रूट कितना आएगा, चौसठ का क्यूब रूट कितना आएगा, 64 का क्यूब रूट कितना आएगा। 64 का क्यूब रूट अगर मैं लेता हूं तो n का मान कितना आएगा, चार आएगा। n का मान कितना आएगा, चार। अब मेरी बात ध्यान से सुनो। सबसे पहला क्वेश्चन, जब बड़े गण को छोटे गणों में बांटा जाता है, है ना, तो आपसे पूछा जाता है थ्री फेसेस कलर्ड, है ना, आपसे पूछा जाता है थ्री फेसेस कलर्ड, यानी तीन फलक रंगीन, three faces, three faces coloured, तीन आपके तीन फेसेस, तीन फलक रंगीन गणों की संख्या। तो तीन फलक रंगीन गणों की संख्या कितनी आएगी आपके पास में, हमेशा ही आठ आती है, हमेशा ही कितनी आती है, आठ आती है। तीन फलक रंगीन गणों की संख्या हमेशा ही कितनी आती है, आठ। आपसे पूछा जाता है टू फेसेस कलर्ड, दो, दो सतह रंगीन, टू फेसेस कलर्ड, तो टू फेसेस कलर्ड, दो फलक रंगीन के लिए, दो फलक रंगीन के लिए फॉर्मूला क्या होता है? दो फलक रंगीन के लिए फॉर्मूला होता है बारह एन माइनस दो, बारह एन माइनस दो। तो यहाँ पर एन का मान कितना आ रहा है? चार आ रहा है। तो यहाँ पर आप रखो चार, चार में से दो गए तो कितने बच गए? दो, और बारह गुणा दो कितने हो गए? चौबीस हो गए। ठीक है, आपसे पूछा जाता है one faces, one faces coloured, one faces coloured के बारे में पूछा जाता है, तब आपके पास में फॉर्मूला आता है सिक्स एन माइनस दो का होल स्क्वायर। तो सिक्स की जगह सिक्स, चार माइनस दो और उसका होल स्क्वायर, दो का होल स्क्वायर कितना होता है? चार, छः गुणा चार कितना होगा? चौबीस होगा। लेकिन यहाँ पर पूछा है कोई भी सतह रंगा हुआ नहीं है, है ना, कोई भी सतह रंगा हुआ नहीं है, यानी नो फेसेस कलर्ड। अगर आपसे पूछे no faces, no faces coloured, तो उसके लिए यानी इसको बोलते हैं रंगहीन, रंगहीन गणों की संख्या, रंगहीन गणों की संख्या। तो उसके लिए फॉर्मूला क्या होता है? एन माइनस दो का होल क्यूब। तो एन का मान चार, चार में से दो गया तो कितना बचा? दो ही बचा, और दो का क्यूब कितना होगा? आठ। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या आएगा? आठ ही आएगा यहाँ पर। तो सारे के सारे जो कॉन्सेप्ट बन रहे थे ना इसमें, जो कलर्ड यानी कि आपके एक तो नो फेसेस कलर्ड वाला, एक three faces, two faces, one faces, यानी कि तीन फलक रंगीन, दो फलक रंगीन और एक फलक रंगीन, और उसके अलावा रंगहीन गणों की संख्या। तो वो चारों के चारों मैंने आपको चीज़ें हैं वो यहाँ पर बता दी है। तो मोस्टली ये सारी की सारी बातें आपको समझ में आई होगी। ये पूछ रहा है कितने छोटे गण हैं जिनका केवल एक सतह रंगा हुआ है, ये भी चौंसठ गण है। तो एक सतह रंगा हुआ है तो उसकी संख्या कितनी होगी आपके यहाँ पर? चौबीस होने वाली है। ये अभी अपन ने निकाली। एक सतह रंगीन की संख्या कितनी हो जाएगी? चौबीस हो जाएगी। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपके? अब देखो आपको ऐसे ध्यान रखना है, जो तीन फलक रंगीन की संख्या हमेशा कितनी आती है? तीन फलक रंगीन की संख्या हमेशा कितनी आती है? आठ। और दो फलक रंगीन के लिए फॉर्मूला, दो फलक रंगीन के लिए फॉर्मूला क्या लगता है? बारह एन माइनस दो। और एक फलक रंगीन के लिए, एक फलक रंगीन के लिए फॉर्मूला क्या लगता है? एक फलक रंगीन के लिए छः एन माइनस दो का होल स्क्वायर। और आपके रंगहीन के लिए, रंगहीन के लिए, रंगहीन के लिए फॉर्मूला क्या लगता है? एन माइनस दो का होल क्यूब। ये फॉर्मूले आपको याद रखने हैं, बाकी कुछ भी नहीं है इसमें, है ना। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। ये देखो जी, ये क्या बोल रहा है आपके सामने, अजप्शन का क्वेश्चन है, अजप्शन को लेकर के है। यहाँ पर बोला गया है कैल्शियम शरीर के लिए आवश्यक है, आवश्यक पदार्थों में से एक है। दही में दूध की तुलना में कैल्शियम की मात्रा दुगुनी है, इसलिए दूध की तुलना में दही है वो स्वास्थ्यवर्धक है। तो इस लाइन से आपने क्या समझा? इसमें कंपैरिजन हुआ है, तो इस लाइन से आपने क्या समझा?
इस लाइन से आपने क्या समझा? ये बोल रहा है कैल्शियम शरीर के लिए आवश्यक पदार्थों में से एक है, यानी शरीर को और भी आवश्यक पदार्थ चाहिए। दही में दूध की तुलना में कैल्शियम की मात्रा दुगुनी है, यानी कि दही में दुगुना कैल्शियम है, इसलिए दूध की तुलना में दही स्वास्थ्यवर्धक है। यानी इस स्टेटमेंट से हमें पता चल रहा है कि जिसमें कैल्शियम की मात्रा ज़्यादा होगी वो आपके इन कंपेरेटिव आपके स्वास्थ्यवर्धक ज़्यादा होगा। तो दही और दूध का स्वास्थ्यवर्धकता पूरी तरीके से कैल्शियम की मात्रा पर निर्भर करता है, या कैल्शियम अधिक कैल, अधिक कैल्शियम शरीर के लिए वांछनीय है? बताओ जी। ओनली सेकंड, बिल्कुल सही आंसर बताया आपने। अधिक कैल्शियम है वो आपके शरीर के लिए आवश्यक है। दही और दूध की स्वास्थ्यवर्धकता पूरी तरीके से कैल्शियम की मात्रा पर निर्भर करती है। ऐसा नहीं है कि पूरी तरीके से कैल्शियम की मात्रा पर निर्भर करती है, लेकिन इन कंपेरेटिव अगर दूध और दही की तुलना करें तो यहाँ पर आपके कैल्शियम पर निर्भर करती है, लेकिन पूरी तरीके से अब हो सकता है इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं वो और भी आपको यहाँ पर देखने को मिल रही हो, और भी आपको देखने को मिल रही हो, और भी मान लो और भी कोई गुण होंगे कैल्शियम के अलावा, और भी बहुत सारी चीज़ें होगी। <clears throat> तो क्या कैल्शियम इसको गलत करें या सही करें बताओ? इसको गलत करें या सही करें? अजम्पशन का है केस, आपके मान्यता का है, बताओ जी, बताओ बताओ बताओ। ये ओनली सेकंड तो आपने बता दिया, लेकिन फर्स्ट के बारे में तो बताओ भाई। देखो यही गलती कर देते हो आप यहां पर, <clears throat> यही गलती कर देते हो। अब मेरी बात ध्यान से सुनो, यहां पर आप इन्होंने हैंड्स प्रूव किया है, हैंड्स प्रूव किया है दही और दूध की स्वास्थ्यवर्धकता है वो कैल्शियम की मात्रा पर निर्भर करती है। क्यों भाई? दूध और दही में से कौन है जो आपके ज्यादा स्वास्थ्यवर्धक है? तो कंपैरिजन किया है यहां पर, कौन ज्यादा स्वास्थ्यवर्धक है बताओ? स्वास्थ्यवर्धक कौन है ज्यादा, स्वास्थ्यवर्धक कौन ज्यादा है? तो आप कहोगे दही है सर, तो आप इसे भी सही करोगे ना, आप इसे भी सही करोगे, तो आपका करेक्ट आंसर क्या होगा? बोथ। अब ऋषभ पटेल साहब ने ये गलती क्यों की है, ये गलती क्यों की है आपने? अगर मैं आपसे पूछूं कि भाई दूध और दही में से स्वास्थ्यवर्धक कौन है यहाँ पर, तो आप कहोगे सर दही है, वो दूध की तुलना में ज़्यादा स्वास्थ्यवर्धक है। तो इसका मतलब है कि स्वास्थ्यवर्धकता है वो कैल्शियम की मात्रा पे तो निर्भर कर रही है। आप किस आधार पर ये तुलना कर रहे हैं, आप किस आधार पर तुलना कर रहे हैं, किस बेसिस पर तुलना कर रहे हैं कि सर हम कैल्शियम की मात्रा दुगुनी है उस पर कर रहे हैं, तो it means calcium की मात्रा के आधार पर ही आपने किया है, है ना। तो ये मान्यता था, मान्यता से रिलेटेड क्वेश्चन था। नेक्स्ट वन है आपके सामने सिटिंग अरेंजमेंट का, ये बताओ बेटा, सिटिंग अरेंजमेंट का। यस सर, बहुत correct. Yes. P Q R S T किसी बेंच पर बैठे हैं, पी क्यू के बगल में बैठा है, आर एस के बगल में बैठा है, एस टी के साथ नहीं बैठा है जो कि बेंच के बाएं छोर पर है, आर दाएं से दूसरे स्थान पर है, पी क्यू तथा टी के दाएं हैं, पी तथा आर एक साथ बैठे हैं, आर पी के बैठने की स्थिति क्या है? कौन बताएगा इसका राइट आंसर? सबसे पहले किसका उत्तर आएगा भाई? झटपट आंसर दो, देखें जल्दी जल्दी, क्विकली, फटाफट। <clears throat> देखो दो दो चार और एक पांच बेंच पर बैठे हैं, पी क्यू के बगल में बैठा है, तो दो कंडीशन है, पी क्यू के बगल में बैठा है तो ऐसे भी पी क्यू के बगल में बैठा है, और पी क्यू के बगल में बैठा है तो ऐसे भी बैठा है, आर एस के बगल में बैठा है, है ना, एस टी के साथ नहीं बैठा है जो कि बेंच के बाएं छोर पर बैठा है। जो कौन यहाँ पर, जो कौन, जो कौन टी, और टी है वो बाएं बाएं छोर पर बैठा है जो कि बेंच के बाएं छोर पर बैठा है। आर दाएं से दूसरे स्थान पर है, यानी पहला और ये दूसरा, यानी पहला और ये दूसरा। कितने आदमी थे हमारे पास में? पांच ही थे। पी क्यू तथा टी के दाएं हैं, पी है वो क्यू तथा टी के दाएं, इसमें क्यू के दाएं नहीं रह रहा है तो इसको हटाओ, ये तो गलत हो गया। अब अब क्या बोला है, पी तथा आर एक साथ बैठे हैं, पी और आर एक साथ बैठे हैं, तो अब बचा कौन यहाँ पर? एस बचा है, तो एस को रख लो। ये आपके पास में पूरी की पूरी सिटिंग ऑर्डर बन गया है। पांच ही आदमी थे, पी और क्यू बगल में बैठे हैं, आर और एस बगल में बैठे हैं, एस टी के साथ नहीं बैठा है जो कि बेंच के बाएं छोर पर बैठा है, आर दाएं से दूसरा है, पी तथा क्यू है, ये पी टी और क्यू के दाएं हैं, पी तथा आर एक साथ बैठे हैं, बिल्कुल बैठे हैं जी। पी के बैठने की स्थिति है वो क्यू और आर के बीच में है, क्यू और आर के बीच में है, क्यू और आर के बीच में बैठे हैं, क्यू और आर के बीच में बैठे हैं, पी पी जो है वो क्यू और आर के बीच में बैठे हैं। चलिए नेक्स्ट वन, ये बताओ बेटा, ये कौन बताएगा, ये कौन बताएगा? देखें बी ऑप्शन, बिल्कुल भारद्वाज साहब। Which answer figure will complete the pattern in the question figure? इस पैटर्न को कंप्लीट करने वाला, यूं यूं और यूं लगा दूं तो कंप्लीट हो जाएगा, और उसमें ये लाइन तो ऐसे डोटेड वाली तो सीधी जाएगी, एक ये लाइन भी ऐसे आएगी, तो ऐसा किसमें नजर आ रहा है आपको बताओ जी, ऐसा किसमें नजर आ रहा है? सी ऑप्शन, सी लगा दिया जाए, बिल्कुल सही आंसर दिया है जी, सी बिल्कुल। इसमें देखो ये गलती कर दी और इसको तो उल्टा कर दिया, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका सी। नेक्स्ट ये बताइए, देखें ये बताइए, यहाँ पर कागज को मोड़कर और फिर काटा गया है और फिर वो कैसा दिखाई देगा खोलने के बाद, वो आपको बताना है। चलिए बताइए, देखें, झटपट आंसर दीजिए। सबसे पहले किसका उत्तर आने वाला है, फटाफट। इसको आधा मोड़ा गया है, आधा आधा मोड़ा है और आधे से वापस, तो यानी कि ये इस तरफ ही खुलेगा, इस जगह ही खुलेगा, और ये जो पीसेस है वो ऐसे आएंगे आपके, ये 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 होगा। अब किसमें ऐसा हो रहा है, ऐसा किसमें हो रहा है? और इसको जब आप वापस उधर रिवर्ट खोलोगे ना तो यहाँ पर भी डॉट और इस जगह ये आएगा, और इधर खोलोगे तो यहाँ पर डॉट और इस जगह यूं आने वाला है। किसमें आने वाला है, किसमें आएगा जनाब? अच्छा देखो, एक छोटा सा कॉन्सेप्ट बताता हूँ, है ना। आप तो इतना ही देख लो ना, यही यही देख लो, ये किस में आ रहा है भाई। ये ये ट्रायंगल बनाओ आप, ये तो ये ऐसा दिखाई दे रहा है क्या? ये ट्रायंगल बनाओ तो ऐसा दिखाई दे रहा है? नहीं। ये ट्रायंगल बनाओ, ऐसा दिखाई दे रहा है? हाँ सर ऐसा दिखाई दे रहा है। ये ट्रायंगल बनाओ, ऐसा दिखाई दे रहा है? नहीं, इसमें ही दे रहा है। तो बस यही आंसर लगा दो, सी ऑप्शन आपका सी, है ना। बात समझ में आई जनाब? यस और नो? नेक्स्ट वन पे लेकर के चलते हैं। यह है arrange the given word in the sequence in which they occur in the dictionary. Dictionary में जैसे अरेंज करते हैं वैसे आपको अरेंज करना है इनको। बताओ जनाब जल्दी जल्दी, सबसे पहले किसका आंसर आएगा? फटाफट फटाफट, सबसे पहले आंसर। देखो यहां पर अगर मैं बात करूं सी की, तो सी से तो डिसाइड नहीं होगा, ए से भी डिसाइड नहीं होगा, बी से भी डिसाइड नहीं होगा। यहाँ ई ए ए ए ई है, तो यहाँ ए से पहले डिसाइड करते हैं, ए से तो ए हटाया, एल भी हटाया, और इधर आई ई और आई आ रहा है, तो पहले पाँच नंबर वाला आएगा ई वाला, फिर आई को हटाया तो इधर भी एस आ रहा है, इधर भी एस है ना, और यहाँ पर एम आ रहा है तो फिर तीन वाला आएगा, फिर उसके बाद में चार वाला आएगा, फिर ई और ई को हटाओ तो इधर एल है और इधर जेड है, यानी दो नंबर वाला आएगा, फिर एक नंबर वाला आएगा। तो आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? पाँच तीन चार दो एक, पाँच तीन चार दो एक, यस। तो ये आपका गुड आंसर होगा। क्लियर है ये बात सभी के? बताओ जनाब। Yes, D option, good. Next one, ये देखो मैट्रिक्स का है। इसमें क्या होता है, वैसे रूल रूल लागू होता है कि आपको पहले पंक्ति में या स्तंभ में, है ना, रो या कॉलम में, ये रूल होता है। तो आपको मैं बता देता हूं इसमें कैसे देखना है, है ना, वो चीज़ें मैं बता देता हूं। लव के लिए कोड चाहिए आपको, किसके लिए कोड चाहिए? लव के लिए, लव के लिए कोड चाहिए।
लव के लिए तो आपको पहले तो आपके रो और फिर उसके बाद में पहले इधर देखना है, पहले अंक को, फिर दूसरे को यहाँ पर देखना है। वैसे इसका जो इंस्ट्रक्शंस आता है वो बहुत बड़ा आता है और ये बहुत ओल्ड टाइप का क्वेश्चन है, एसएससी वगैरह में पूछा जाता था। आपको लव के लिए कोड निकालना है तो एल की स्थिति पहले जैसे दो है तो दो आपको किस में देखना है, रो वाली में देखना है, फिर तीन में कहाँ देखना है, स्तंभ में, तो एल आ रहा है, है ना, दो तीन के लिए एल आ रहा है। एक दो के लिए देखते हैं तो एक और दो में तो एन आ रहा है, एक और दो में, तो इसका मतलब ये ऑप्शन तो गड़बड़ है, ये तो सही नहीं है, ठीक है। फिर आगे चलते हैं हम लोग, यहाँ पर दूसरा ऑप्शन देखते हैं सिक्स और नाइन, तो सिक्स और नाइन में देखो एल आ रहा है, सेवन और एट, सेवन और एट में ओ आ रहा है, सेवन और एट, सेवन और सिक्स में टी आ रहा है, सेवन और सिक्स में, इसका मतलब ये भी गलत है, इसका मतलब ये भी गलत है, है ना। डबल नाइन, नाइन नाइन में देखते हैं तो नाइन में नाइन में एल आ रहा है आपका, नाइन एट, नाइन और एट में देखते हैं तो आर आ रहा है, इसका मतलब ये भी गलत है। वन फोर, वन फोर में देखते हैं तो एल आ रहा है, देखो थ्री जीरो, तो थ्री और जीरो के अंदर ओ आ रहा है, है ना, आपको ओ ही चाहिए था। फिर सिक्स और सेवन, सिक्स और सेवन में आप देखते हैं तो वी आ रहा है, वी चाहिए था आपको। और सिक्स और एट, सिक्स और एट में देखते हैं तो आपको ई आ रहा है, ई चाहिए था। तो डी ऑप्शन है वो आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर रहने वाला है, D is the right answer. चलिए ट्वेंटी फोर नंबर पे चलते हैं। ये बताइए, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन, जब इसे हम ओपन डाइस से क्लोज डाइस में बदलेंगे तब आपसे पूछा जा रहा है कि ये जो ट्रायंगल वाली शेप है इसके अपोजिट साइड में कौन सा आएगा, ट्रायंगल शेप के अपोजिट साइड में कौन सा आने वाला है। बिल्कुल सही उत्तर बताया आपने। देखो ये जो ब्लैक वाला ट्रायंगल है ये, इसके अपोजिट में आपके आएगा सर्कल, ये ब्लैक जो सर्कल है डार्क सर्कल, इसके अपोजिट क्या आएगा आपके स्टार, और ये जो स्टार आपके यहाँ पर दिया हुआ है इसके अपोजिट साइड में क्या आएगा आपके स्क्वायर शेप ये। तो आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, C option, C is the right answer. Very good. Next one ये बताओ, if the number indicates the number of person then how much total youth graduate are there. बताओ जी कितने हैं जो आपके युवा ग्रेजुएट के बारे में पूछा जा रहा है, युवा ग्रेजुएट कितने हैं, और वो भी टोटल पूछा है, टोटल यूथ ग्रेजुएट नंबर, कुल युवा स्नातक ये पूछा है। बताओ, देखो अगर बात करें युवा स्नातक की तो वो तो कितने हैं, बीस तो है ही है, बीस तो है ही, लेकिन इन्होंने टोटल पूछा है तो ये दस भी तो है, चाहे वो आपके एम्प्लॉयड हो कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन दस भी तो है, तो आप दस इसमें ऐड करेंगे तो आपके पास में कितना आंसर आ जाएगा, थर्टी। तो ग्रेट आंसर क्या आएगा आपका, thirty is the right answer.
आज बताओ हमने कितने क्वेश्चन कर लिए, आज बताओ हमने कितने क्वेश्चन कर लिए। और हमारे एएलपी के अंदर, RRB ALP के अंदर, RRB ALP में आपके रीजनिंग के कितने क्वेश्चन आने वाले हैं, रीजनिंग के कितने क्वेश्चन आने वाले हैं, 25। RRB ALP के लिए रीजनिंग के कितने क्वेश्चन आने वाले हैं, 25 क्वेश्चन आने वाले हैं, तो वो हम कर चुके हैं। और ये RRB ALP के लिए मॉक टेस्ट 3 था। तो उम्मीद है कि आपको सभी को अच्छा लगा होगा। और हाँ, अगर आपको अच्छी तैयारी करनी है और अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर करने हैं तो आप अड्डा 24/7 की मोबाइल ऐप डाउनलोड कीजिए और ऊपर लिंक भी दिया हुआ है आपके बैच ज्वाइन करने के लिए, और आपको छूट भी मिल रही है। छूट वाली जगह भी मैं आपको बताऊंगा। ऊपर ही ऊपर आपको कैटेगरी के अंदर क्या सेलेक्ट करना है, कैटेगरी में AE JE जो इंजीनियरिंग कैटेगरी है वो सेलेक्ट करनी है। और इसमें चाहे सिविल हो चाहे मैकेनिकल हो, आपकी कोई भी ब्रांच हो, उसमें आरआरबी का ऑप्शन मिलेगा आपको। और जैसे आप आरआरबी में जाएंगे, ये देखो RRB ALP के लिए 29 फरवरी से आपका बैच है वो स्टार्ट हुआ है, 29 फरवरी से। तो इसमें जाकर के आप क्या कीजिएगा, एक कूपन कोड दे रहा हूं मैं Y400। जैसे आप Y400 coupon code लगाएंगे तो ये आपको 800 कुछ रुपए के अंदर बैच है वो मिलने वाला है। Y400, Y400 आप 800 समथिंग रुपए के अंदर इस बैच में एनरोल कर सकते हैं, ठीक है। और अगर बात करें, अगर आपको चाहिए इससे रिलेटेड टेस्ट सीरीज, तो टेस्ट सीरीज का ऑप्शन है क्या, ये देखो ये रहा। एएलपी के लिए सीबीटी फर्स्ट के लिए टेस्ट सीरीज का ऑप्शन भी है। अगर कोई भी साथी अपने आप को चेक करना चाहता है तो यहाँ पर चेक कर सकता है। टेस्ट सीरीज के लिए जो कूपन कोड क्या होगा, Y400S, S लगाना है कूपन कोड में। यहाँ पर Y400S आप जैसे कूपन कोड लगाएंगे तो आपको एक सौ चौरानवे रुपये में आपको यहाँ पर 250 प्लस टेस्ट मिलने वाले हैं, 250 प्लस टेस्ट है वो मिलने वाले हैं। और कूपन कोड आपको क्या यूज़ करना है, Y400S coupon code का इस्तेमाल करना है, ठीक है। ऐप पर क्लासेज है वो शुरू हो चुकी है 29 फरवरी से। तो इसी के साथ मैं इजाज़त लेता हूँ। पढ़ते रहिए, मस्त रहिए, जीवन में आगे बढ़ते रहिए। Thank you, thank you very much guys.